हेलो गाइस, तो कैसे हो आप? I hope सबके सब बढ़िया हो गए। तो आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि जो मैंने recently MacBook Air M2 buy किया था, तो वहाँ पर जब मैंने एडिटिंग परफॉर्मेंस की वीडियो बनाई कि यहाँ पर आपको एडिटिंग के टाइम पे कैसी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है, तो उसमें मैक्सिमम बंदों का कमेंट ये था कि भाई आप इसको है ना Premiere Pro पे एक बार फुल्ली टेस्ट करके बताओ, मतलब कि फोर के रिकॉर्डिंग से लेके और इसका Render Test वगैरह कंप्लीट करके बताओ। तो आज की वीडियो में आपको प्रॉपर रिव्यू देने वाला हूँ कि जो macbook Air M2 है वहाँ पर Premiere Pro अगर यूज़ करते हो तो आपको कैसी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है, रेंडर टाइम कितना मिलता है, या फिर वहां पर Premiere Pro में आपको लैग वगैरह तो देखने को नहीं मिलता है। वो सारी की सारी चीजें आज की वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि मैं यहाँ पर जो Premiere Pro use कर रहा हूँ वो 2021 वाला वर्जन यूज़ कर रहा हूँ। अभी जो लेटेस्ट है वो मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को इसके अंदर इतना ज़्यादा अपग्रेड्स देखने को नहीं मिले और जो मैंने कस्टम फाइल्स वगैरह बना रखी थी तो मैं उनको लॉस्ट भी नहीं करना चाहता। तो यहाँ पर आप जब भी ओपन करोगे ना तो ओपनिंग टाइम इतना ज़्यादा नहीं लेता है, आराम से ओपन हो जाता है। वो डिपेंड करता है कि आपका भाई software कितना हैवी है, आपने कितनी यहाँ पर कस्टम चीज़ें बना के रख रखी हैं। जैसे आप कोई टेक्स्ट वगैरह को भी कस्टम बना के रख सकते हो, जितना हैवी होगा उतना टाइम लगेगा ऑफकोर्स।
सो यहाँ पर हमारा जो Premiere Pro है वो ओपन हो चुका है और यहाँ पर मैं जो टेस्ट प्रोजेक्ट है यही रन कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने एक वीडियो भी इंपोर्ट करके रख रखी है जो कि मैं आपको शो करूँगा। सो यहाँ पर हमारा जो प्रोजेक्ट है वो ओपन हो चुका है और यहाँ से मैं जो मीडिया है उसको इम्पोर्ट एक बार कर लेता हूँ। मेरे पास एक वीडियो पड़ी है, जस्ट लाइक ये वाली वीडियो है जो कि मैंने रिकॉर्ड की थी और ये आपकी फोर के क्वालिटी के अंदर है, four K sixty F P S, but ये मैंने आईफोन से रिकॉर्ड की थी। तो ये वाली क्लिप है, हम इसको एक बार यहाँ पर इंपोर्ट मार लेते हैं। तो हमारी क्लिप है वो इंपोर्ट हो चुकी है और इसको अब मैं टाइमलाइन पे उठा के एक बार ले आता हूँ। तो टाइमलाइन पे अगर मैं जैसे अगर टाइमलाइन को आगे पीछे करके अगर आपको दिखाऊँ, टाइमलाइन को अगर मैं आगे पीछे करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो बिल्कुल भी लैग नहीं है। फोर के क्लिप है, बिल्कुल ऐसे मक्खन की तरह अभी इसको हैंडल कर रहा है और कम्प्लीटली आपकी जो वॉइस वगैरह है और साथ में जो फ्रेम्स हैं उनमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है। तो जो फर्स्ट क्लिप होगी ना उसमें तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत आएगी नहीं क्योंकि ये फोर के में भी है तो भी ये इसको ईजिली हैंडल कर लेगा। बट अगर इसी क्लिप को हम दोबारा इसके ऊपर मतलब कि रखते हैं सेम क्लिप को ही, तो मैं जस्ट लाइक इसको मैं दोबारा एक बार डुप्लीकेट करके इसी के ऊपर एक बार लगा देता हूँ दोबारा से। तो अब ये हमारी दो क्लिप हो चुकी हैं फोर के फोर के की, दोनों एक दूसरे के ऊपर हैं। और अभी मैं अगर आपको दिखाऊं शो करके तो अब भी आपको इतना कोई लैग वगैरह देखने को नहीं मिलेगा और ये बिल्कुल अच्छे तरीके से अभी भी वर्क कर रहा है। तो अगर आप नॉर्मली कोई वीडियो रिकॉर्ड करते हो, वीडियो एडिट करते हो, तो वहाँ पर आपकी जो मेन लेयर है वो आप फोर के की रिकॉर्ड कर सकते हो ईजिली। साथ ही साथ जो बी रोल्स वगैरह होंगे ना वो भी आप फोर के उसमें लगा सकते हो, तो वो भी ये ईजिली हैंडल कर लेगा। और ये मत सोचना कि मैं खाली आपको ये वे करके दिखा रहा हूँ, मैं आपको एक प्रॉपर जो टाइमलाइन है उसको रेंडर करके भी दिखाऊंगा अभी थोड़ी देर में। तो ये तो सिर्फ मैं बता रहा हूँ कि यहाँ पर आपको जितनी भी लेयर्स हैं कितनी ऐड कर सकते हो। तो हमने दो लेयर्स ऐड कर लिए हैं और यहाँ अभी तक भी आपको कोई लैग वगैरह इतना कुछ देखने को नहीं मिल रहा है। और जस्ट लाइक ये जो क्लिप्स हैं ये थर्टीन सेकंड के आसपास की क्लिप है। तो अगर मैं इसको रेंडर भी करना चाहूँ ना तो मैं अगर आपको जाके मैं फाइल्स में और यहाँ पर एक्सपोर्ट करके दिखाऊँ मीडिया को, ये दो फोर के लेयर्स हमने एक दूसरे के ऊपर मर्ज कर दी हैं। और अगर मैं इसको अब रेंडर करता हूँ जस्ट लाइक मैंने एक्सपोर्ट में चला गया तो यहाँ पर जितनी भी एक्सपोर्ट सेटिंग्स है वो मैंने सारी की सारी यहाँ पर मतलब कि कर रखी है हाई बिट रेट के साथ में। तो अब इसको हम डायरेक्टली एक बार एक्सपोर्ट पे लगाते हैं और अब आप टाइम देखना कितनी जल्दी रेंडर होंगी क्लिप्स। थर्टीन सेकेंड की क्लिप्स है और एस्टिमेटेड टाइम्स भी आपको थर्टीन सेकेंड के अराउंड ही देखने को मिल रहा है, वो भी फोर के की दो क्लिप्स हैं, एक के ऊपर एक। तो ये हमारी वीडियो है, ये रेंडर हो चुकी है। तो जो स्पीड है ना रेंडरिंग की काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती है और आप चाहो तो इसके ऊपर ट्रांजिशंस वगैरह लगा के टाइमलाइन को और ज़्यादा हैवी बना सकते हो, वो ईजिली रेंडर कर देगा। और इसका डाउनलोड का प्रोसेस है वो वीडियो में मैंने आगे बताया कि आप Premiere Pro को कैसे डाउनलोड कर सकते हो। अब बात करते हैं एक कंप्लीट जो मैंने कंप्लीट प्रोजेक्ट बना के रख रखा है उसको रेंडर करके दिखाता हूँ। लेकिन एक दिक्कत है कि Premiere Pro के अंदर जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उनकी जितनी भी फाइल्स हैं वो सारी की सारी मैं टाइम टू टाइम डिलीट कर देता हूँ, क्योंकि जो मेरा मतलब कि मैकबुक है ये two fifty six G B variant में, तो मेरे पास स्टोरेज की थोड़ी सी दिक्कत होती है। बट अभी मेरे पास दाविंची रिजोल्व में एक दो रिसेंट फ्रीलांस के प्रोजेक्ट्स पड़े हुए थे जिनकी फाइल्स अभी भी सेफ हैं, तो वो मैं आपको रेंडर करके दिखा देता हूँ, मेरे को सारा दोबारा एडिट नहीं करना पड़ेगा। तो मैं एक बार दाविंची रिजोल्व ओपन कर लेता हूँ। ये दोनों सॉफ्टवेयर मैं side by side by use करता हूँ, क्योंकि जो दाविंची रिजोल्व है उसका कलर ग्रेड वाला जो पैनल है वो बहुत ही बढ़िया है। मतलब कि आपके जो Premiere Pro है ना उससे भी ज़्यादा बेटर लगता है मेरे को, मतलब कि दाविंची रिजोल्व वाला जो पैनल है वो, मतलब जो दाविंची रिजोल्व का कलर पैनल है मतलब कलर एडिट के लिए वो ज़्यादा बेटर लगता है मेरे को, तो मैं ये वाला यूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पर ये वाली वीडियो है, जस्ट लाइक इसकी अगर मैं आपको टाइमलाइन दिखाऊँ जाके तो कुछ ऐसी टाइमलाइन आपको देखने को मिलती है। मैं एक बार आपको टाइमलाइन थोड़ी सी बड़ी करके दिखा देता हूँ। तो ये हमारी ओवरऑल टाइमलाइन है, लगभग दो मिनट के आसपास की एक वीडियो थी। यहाँ पर आप देख सकते हो ऑडियो पैनल में भी आपको काफ़ी सारी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ऑडियो मिल जाते हैं, कट वगैरह भी है और साथ ही साथ ये ऊपर ट्रांजिशंस वगैरह भी लगा रखी है। और मैंने हर क्लिप के बीच में भी ट्रांजिशंस यूज़ किए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला पोर्शन ये इतनी ईजिली विजिबल नहीं होता दाविंची रिजोल्व में। तो यहाँ पर ये हमारी कम्प्लीटली है। अब मैं इसको अगर रेंडर करके दिखाऊँ तो यहाँ पर मैं अनटाइटल प्रोजेक्ट टू करके इसको रेंडर कर लेता हूँ। और यहाँ पर आप आपकी जो मतलब कि ब्राउज सेटिंग है कहाँ पर आपको रेंडर करना है वो करके ऐड टू रेंडर क्यू में मैं लगा देता हूँ और यहाँ से मैं रेंडर रोल पे क्लिक करता हूँ। तो अब आप ऊपर देख सकते हो रेंडरिंग टाइम कितना देखने को मिल रहा है आपको, अराउंड वन मिनट फिफ्टी सेकेंड के आसपास आपको रेंडरिंग टाइम देखने को मिल रहा है, जबकि ये क्लिप आपको लगभग दो मिनट से ज़्यादा की क्लिप है। और ये 4K में रिकॉर्ड की हुई क्लिप है। यहाँ पर काफ़ी सारी स्क्रीन रिकॉर्डिंग्स भी यूज़ कर रखी हैं और मैं ट्रांजिशंस वगैरह भी काफ़ी सारे डाल रखे हैं। साथ ही साथ नीचे ऑडियो में भी मिक्स मास्टर कर रखा है कम्प्लीटली। और एक चीज़ और ध्यान रखना कि बैकग्राउंड में हमारा Premiere Pro अभी भी चल रहा है। अगर मैं इसको क्विट करता हूँ तो इसका जो प्रोसेस है और फास्ट हो जाएगा। मैं इसको यहाँ पर एक बार नो कर देता हूँ और Premiere Pro को क्लोज़ कर देता हूँ। अब हमारा जो मैक्सिमम सीपीयू है वो दाविंची रिजोल्व को मिलेगा, तो इससे और जल्दी रेंडर होगी वीडियो।
तो हमारी जो वीडियो है कम्प्लीटली रेंडर हो चुकी है और इसने दो मिनट बीस सेकंड का टाइम लिया है, अराउंड उतना ही टाइम लिया जितना हमारी वीडियो थी। अब एक चीज़ ध्यान रखना कि आपका जो सीपीयू है वो भी यूज़ हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग यूज़ नहीं करोगे तो डेफिनेटली आपको और बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। ये चीज़ें आप करके देख सकते हो।
तो आपने जो Rendering Test वगैरह है और जो लैग वगैरह है वो भी देख लिया, आपको कितना देखने को मिलता है। और दो से जैसे लेयर आप ज़्यादा ऐड करना स्टार्ट कर दोगे तो ये लैग करता है। और एक चीज़ पे आपको है ना रेंडरिंग टाइम में आप एक चीज़ नोटिस करना, जब भी कोई उस पोर्शन से रेंडर गुजर रहा होगा जहाँ पर आपके ट्रांजिशन या टेक्स्ट वगैरह ज़्यादा होंगे तो वहाँ पर रेंडरिंग टाइम थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देता है, मतलब उन चीज़ों को बाइंड करने में थोड़ा टाइम लगता है। बट जो ओवरऑल रेंडरिंग टाइम है ना वो काफ़ी बढ़िया देखने को मिलता है। अगर मैं नॉर्मल बताऊँ, मैं जितना मतलब कि मैंने अपने यूट्यूब वीडियोज़ भी रेंडर किए हैं, साथ ही साथ मैं फ्रीलांस वर्क वगैरह करता हूँ तो वो भी मैंने रेंडर करके देखे हैं। तो यहाँ पर जितनी आपकी वीडियो की लेंथ है उसके अंदर अगर आप एक मतलब कि बढ़िया एडिट भी कर रहे हो उस वीडियो को, तो नॉर्मली उससे कम टाइम में ही, मतलब अगर 10 मिनट की वीडियो है तो वो 8 से 7 मिनट में कंप्लीटली रेंडर कर देता है, उससे कम में भी रेंडर कर देगा। नॉर्मली मेरी यूट्यूब वीडियोस तो आपको टेन एटी पी में ही देखने को मिलती हैं, बट जो फ्रीलांस वर्क मिलता है वो फोर के में रेंडर करके देना पड़ता है, तो वहाँ पर भी इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है, आप ईजिली रेंडर कर सकते हो दो फोर के टाइमलाइंस को। और पिछली वीडियो में एक दो बंदों ने कमेंट किया था कि भाई आप जो फोर के क्लिप यूज़ कर रहे हो आईफोन से रिकॉर्ड करके कर रहे हो, आप डीएसएलआर से करना, वहाँ पर आपको ज़्यादा मतलब कि रेंडरिंग टाइम में फ़र्क देखने को मिलेगा या फिर वो ज़्यादा डिटेल्ड होता है। तो ऑफकोर्स ये बात है कि आईफोन का जो फोर के है वो थोड़ा डिफरेंट आपको देखने को मिलेगा और जो मतलब कि कैमराज वगैरह में फोर के मिलता है वो थोड़ा डिफरेंट मिलेगा। बट हाँ, रेंडरिंग टाइम में थोड़ा बहुत डिफरेंस मिल सकता है क्योंकि वो ज़्यादा डिटेल्ड वीडियो होती है। और अगर आपकी डीएसएलआर की वीडियो अगर टेन बिट फॉर्मेट में है, मतलब टेन बिट रो फॉर्मेट में है, तो उसमें और ज़्यादा टाइम लगेगा। तो अगर बात करूँ इस प्राइस पॉइंट की, जितना हमने इसके लिए पे किया है लगभग एक लाख बीस हज़ार रुपये के आसपास पे किया था, तो उस प्राइस सेगमेंट में ये आपको काफ़ी बढ़िया मतलब कि वीडियो एडिटिंग परफॉर्मेंस दे देगा। आपको नॉर्मली एक फोर के टाइमलाइन तो यूज़ करो बढ़िया तरीके से, उसके ऊपर टेक्स्ट ट्रांजिशंस वगैरह कुछ भी डालो कोई दिक्कत नहीं है। बी रोल्स भी आप यूज़ कर सकते हो उसके अंदर फोर के के, वो भी ईजिली रेंडर कर देगा। तो अगर आप एडिटिंग के लिए ही कोई ढूंढ रहे हो तो मेरे हिसाब से विंडोज़ में जाने से बेटर रहेगा मैक में जाना। और एक चीज़ जो दिक्कत आती है कि हम इसमें क्रैक यूज़ नहीं कर सकते, वो क्रैक भी आप ईजिली चला सकते हो और आपको परफॉर्मेंस में कोई भी फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा अगर आप बाहर से डाउनलोड करते हो तो। और अगर आप इसको भाई completely as a business use कर रहे हो, मतलब Premier Pro से अगर आप कुछ पैसे अर्न कर रहे हो, तो डेफिनेटली इसका प्रीमियम वर्जन बाय करना वो ज़्यादा बेटर होगा। तो ये था कंप्लीट Premiere Pro का मतलब कि Render Test और आपको कितना लैग वगैरह देखने को टाइमलाइन में मिलता है और कितनी टाइमलाइंस आप यूज़ कर सकते हो, सारा का सारा मैंने इस वीडियो में क्लियर कर दिया है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोज इन फ्यूचर में आपके लिए लेके आता रहूँ।